मिलिंद देवरा सर आए थे शो पर एक साल पहले। मैंने उनसे पूछा कि अगर आप एक चीज़ बदल सकोगे पॉलिटिक्स की दुनिया में तो क्या बदलोगे? उन्होंने कहा स्पेसिफिकली मुंबई के लिए बहुत सारे गवर्निंग बॉडीज़ है, एम एम आर डी ए है, बी एम सी है वगैरह वगैरह, और जितना भी ट्रैफिक कॉज होता है ये मेट्रो कंस्ट्रक्शन की वजह से, रोड डिगिंग की वजह से, ये शायद अवॉइड हो सकता है अगर वो गवर्निंग बॉडीज़ एक साथ कोऑर्डिनेट करें। पर कोऑर्डिनेशन होती नहीं, इसलिए सारों को ज्वाइन करके एक मेन गवर्निंग बॉडी बनानी चाहिए जिसकी वजह से काम झट से आगे बढ़ेगा। आप कुछ कहना चाहोगे सर इसके बारे में?
इसके बारे में जैसे मैं सीएम बन गया, मैं और डीसीएम देवेंद्र जी दोनों ने ओथ ली थी शुरुआत में और हम काम शुरुआत कर दिया था।
जी जी।
तभी मैंने म्यूनसिपल कमिश्नर को बुलाया था बीएमसी के। मैंने कहा भैया ये पोल्यूशन कम करना है, ये गड्ढों को कम करना है, ये एक्सीडेंट कम करना है। तो बोले इसके लिए मुझे सॉल्यूशन चाहिए। तो उन्होंने कहा है चलो करते हैं। मैंने कहा ये गड्ढों वाली बात जो है, हर साल एक्सीडेंट होते हैं, लोगों को गड्ढों से ट्रैवल करना पड़ता है, बारिश में आपके मीडिया के लोग सब उसके गड्ढों के ऊपर गाना बनाते हैं। आपको नहीं बोल रहा हूँ, Social Media पर।
Social Media पर आप कह रहे हो? ओके।
तो वो बोले ये सब बंद होना चाहिए क्योंकि आपके पास पैसे नहीं क्या? बोले पैसे। तब मैंने फिर उनको कहा दो फेजेस में पूरे मुंबई के रोड कंक्रीट के होने चाहिए, कंक्रीटाइजेशन होना चाहिए, गड्ढों से मुक्त होनी चाहिए, पॉटहोल फ्री।
हम्म।
और मैंने करने के बाद पहला फेज शुरू हुआ, अब सेकंड फेज जो है वो शुरू है। आई थिंक मैं कहता कहता हूँ दावे के साथ, Mumbai will be pothole free in next two three years, hundred percent.
So when will Mumbai be metro construction free? वो वो प्रॉब्लम।
मेट्रो कंस्ट्रक्शन भी तेज़ी से शुरू है, उसको भी जल्द से जल्द हम पूरा करेंगे। दूसरी बात है एमएमआरडीए का काम शुरू है, उसको हम तेज़ी से कंप्लीट करेंगे। और आपकी बात सही है, ये एक, ये सब एजेंसी को एक नोडल एजेंसी चाहिए, जो कि नोडल एजेंसी हो, उसकी जिम्मेदारी हो कि जहाँ गड्ढे हैं, जहाँ काम शुरू है, जहाँ डेब्रीज है, वो सब निकालो और मुंबई को साफ़ सुथरा करो।
जी जी जी।
तो ज़रूर ये हमारी आ, ये कोशिश है कि मुंबई को साफ़ सुथरा, मुंबई को पोल्यूशन फ्री करो, मुंबई को ट्रैफिक फ्री करो, उसके ऊपर काम शुरू है हमारा। देखिए अभी दो ही साल हुए हैं, अभी पचास साठ सौ सालों का काम दो साल में तो नहीं हो सकता है, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं, इतनी कोशिश कर रहे हैं कि उसके रिजल्ट भी दिख रहे हैं।
जी।
आज मुंबई में ब्यूटिफिकेशन हो रहा है, इल्यूमिनेशन हो रहा है, सब जगह देख रहे हैं लोग, चहल पहल देख रहे हैं, और सब जो बीच है, बीच क्लीन कर रहे हैं हम लोग। अभी आज तक हमारे बीच में, हमारे समुंदर में जो पोल्यूटेड वाटर जाता था, क्योंकि एसटीपी नहीं थे, सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट, हमारी सरकार आने के बाद सात से आठ जगह पर सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट को काम शुरू कर दिया है। अभी जो बीच में हमारे लोग घूमते हैं मुंबई के बीचों पर, कितना काला पानी देखते हैं, आज आप वो नहीं देखोगे। फ्यूचर में पूरा ट्रीटेड वाटर समुद्र में जाएगा, तो इससे भी पोल्यूशन कम होगा। वो किसी ने कोशिश नहीं की, लेकिन हमने की। आज पोल्यूशन कम करने के लिए, आज पोल्यूशन लेवल मुंबई की धीरे धीरे कम हो रही है, क्योंकि आज मेट्रो कंप्लीट हो जाएगी तो सबकी प्राइवेट गाड़ियाँ रोड से कम हो जाएगी, एयर कंडीशन मेट्रो में बैठेंगे लोग।
जी।
अभी जैसे जैसे फेजेस में मेट्रो कर रहे हैं, अभी मेट्रो थ्री कंप्लीट हो जाएगी, हाफ जो है वो कंप्लीट हो जाएगी, उससे पोल्यूशन कम होगा। मेट्रो सिक्स है, मेट्रो जो भी हमारी जितनी मेट्रो लाइनें हैं उसको हम फेजेस में कंप्लीट कर रहे हैं। अटल सेतु देखा आपने, कैसे है, मज़ा आया ना?
जी जी, गए गए भी हम, मज़ा आ गया। जी जी
तो उसको तो हमने प्रो एनवायरनमेंट किया है। लोग कह रहे थे फ्लेमिंगो भाग जाएंगे, तो हमने कहा नहीं भागेंगे। हमने वहाँ ऐसी तकनीक लगा दी, एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया, रिवर्स सर्कुलेशन ड्रिल का इस्तेमाल किया, एक भी फ्लेमिंगो गया नहीं, फ्लेमिंगो बढ़ गए।
जी।
आज पंद्रह मिनट में, दो घंटे का सफ़र पंद्रह मिनट में रोज लोग पार कर रहे हैं,
सर, अटल सेतु की वजह से ना कभी कभी ऐसा लगता है कि आने वाले पचास साल में शायद जो हमारा आइलैंड है वो एक कमर्शियल हब बनेगा और ज़्यादातर लोग उस साइड रहेंगे, मेन लैंड पर रहेंगे, क्योंकि
मेन लैंड पे रहेंगे। सही बात है, क्योंकि अब पंद्रह मिनट में अगर वहाँ पर पहुँचते हैं, वहाँ एयरपोर्ट भी बन रहा है, एयरपोर्ट बन रहा है, वहाँ पर सुविधा बन रही है, सिडको वहाँ डेवलपमेंट कर रही है, और यहाँ पर हम कोस्टल रोड भी बनाए हैं जो सिटी की ट्रैफिक कम करने के लिए।
जी जी
ये कोस्टल को आगे बढ़ाएंगे हम, और ये मुंबई शहर की ट्रैफिक उससे कम होगी मेट्रो से और कोस्टल से।
जी। अगर आपको ये क्लिप अच्छा लगा तो ऐसे ही हज़ार क्लिप्स अपलोड किए गए हैं इस चैनल पर, बस देखते जाओ और सीखते जाओ।